बिहार पंचायत चुनाव को लेकर पखनहिया पंचायत के मुखिया प्रत्याशी अली अहमद अंसारी से रामगढ़वा संवाददाता अनीश उपाध्याय से हुई खास बातचीत।
नमस्कार, मैं अनीश उपाध्याय आप सभी का एल ट्वेंटी फोर न्यूज़ में हार्दिक स्वागत करता हूँ। अभी रक्सौल प्रखंड, रामगढ़वा प्रखंड और सुगौली प्रखंड का परसों यानी 12 दिसंबर को चुनाव होने वाला है। आज सभी का चुनाव प्रचार लगभग पाँच बजे ख़त्म हो चुका है। इसी बीच हमारे साथ रामगढ़वा प्रखंड के पखनहिया पंचायत के भावी मुखिया प्रत्याशी अली अहमद अंसारी जी, जो हमेशा दलितों के नेता के नाम से यहाँ पे विख्यात हैं। साथ ही ये चुनाव का मुद्दा ही नहीं, ये हमेशा गरीबों के बीच में रहते हैं, जहाँ इनकी ज़रूरत पड़ती है उन्हें हेल्प करते हैं, मदद करते हैं और हमेशा साथ देते हैं। सर सर आपका सबसे पहले हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है।
धन्यवाद।
सर हम लोग अभी चुनाव होने वाला है और हम चारों तरफ हम लोग घूमे हैं, हर तरफ जनता का ये आरोप है कि जो भी प्रत्याशी हैं, चाहे वो जिला परिषद का हो या सरपंच का हो या मुखिया का हो, अब तो मुखिया के कैंडिडेट भी हैं पखनहिया पंचायत के, तो ये लोग बस आते हैं चुनाव में, अपना चेहरा दिखाते हैं और उसके बाद चुनाव के बाद इन लोगों का कोई पता नहीं रहता है।
जी। जी जी।
तो इस विषय में आपका क्या कहना है?
एक बार फिर दोहरा दीजिए अपने प्रश्न को।
चुनावी में लोग जब आते हैं, मुखिया प्रत्याशी हों या सरपंच प्रत्याशी हों, तो वे जब आते हैं तो वे बोलते हैं, जनता बोलती है कि जो भी कैंडिडेट आता है वे बस चुनाव के समय ही दिखता है। चुनाव जब ख़त्म हो जाता है या जीत जाते हैं उसके बाद वे प्रतिनिधि, जनप्रतिनिधि जो भी होते हैं, जीतते हैं जिस पद पे, तो वे गायब हो जाते हैं। कहने का मतलब जनता ये बोलती है बरसाती मेढक की तरह आते हैं और चिल्ला करके चले जाते हैं। तो इस पर आपका क्या कहना है?
जी, इस पर मेरा यही कहना है कि ये जो आपने कहा कि बरसाती मेढक हैं, तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है, ये सेंट परसेंट सौ फीसदी ये सत्य है। क्यों सत्य है कि ये जो प्रत्याशी हैं आजकल के, वो नेता बनकर के सेवा करने के उद्देश्य से नहीं आते हैं, बल्कि तिजारत करने आते हैं, व्यवसाय करने आते हैं, बिजनेस करने आते हैं कि इस काम को जो जन सेवा का काम है, जनता के सेवक बनने का जो काम है, इस उद्देश्य से नहीं आते, बल्कि कैसे मतलब कि इसको ऐसा ऐसा क्या कहते हैं, इसके एक शब्द नहीं मिल रहा है कि ऐसा झटका, क्या कहेंगे इसके लिए मेरे शब्द नहीं है मेरे पास, कि वो लोग ऐसा तरीका अपनाते हैं कि जनता समझे कि मेरे हित में काम कर रहे हैं, लेकिन जनता का हित का काम नहीं करते हैं, बल्कि ये जनता को ठगते हैं और ठगने के बाद में भी ये जनता के ऊपर अपना एहसान जताते हैं कि हम आपके मतलब कि सारे काम को करने आए हैं, सारे सुख सुविधा को उपलब्ध कराने आते हैं, आए हैं और आपका सारा समस्या दूर हो जाएगा जब हमको आप लोग जनप्रतिनिधि बना देंगे। लेकिन जब ये जीत लेते हैं इस सीट को, अपने पद को, और मुखिया सरपंच या जिला परिषद या जो भी हो पद वो बन जाते हैं, तो जनता से इनका कोई सरोकार नहीं रह जाता है, कोई संबंध नहीं रह जाता है, बल्कि कमाई का एक जरिया बना करके अपना बिजनेस शुरू कर देते हैं और कमाते हैं रहते हैं और कमाते कमाते फिर पाँच साल का दूसरा दौर जब आता है तो ये फिर ये अपने आप को जनप्रतिनिधि के रूप में पेश करने लगते हैं, जनता के हितैषी बन कर के, जनता का दोस्त और हमदर्द बनकर अपने आप को पेश करने लगते हैं और फिर ये उनको मतलब कि उल्टा सीधा समझा करके फिर वोट ले लेते हैं और इसी तरह अपना तिजारत, अपना बिजनेस ये चलाते रहते हैं, अपना कमाई करते रहते हैं, अपना धन बढ़ाते रहते हैं और गरीब गरीब आदमी जो है उसको लूटते रहते हैं। तो असल में ये नेता नहीं है, ये सेवक नहीं है, बल्कि ये बिजनेसमैन है। कभी कोई गरीबी को अपना कहकर मैं गरीब हो गया हूँ, मुझे वोट दे दीजिए, हमारा सब कुछ बिक गया है, मेरे मेरे ऊपर बहुत सारा बोझ सामाजिक हो गया है कि बेटी की शादी करनी है तो बहन की शादी करनी है करनी है, तो कभी कुछ जनता को कह करके बरगला करके भुलिया करके ये लोग वोट लेते हैं कि हम आपका कल्याण कर देंगे, लेकिन वोट लेने के बाद में इनका कोई मतलब कि जनता से ताल्लुक़ नहीं रह जाता है, बल्कि ये कमाई शुरू कर देते हैं, क्योंकि ये तो बिजनेस करने आए हैं।
जी।
सर अ, अभी जैसे कि जनता का ये भी आरोप है कि जिनका घर दो ताला है, चार ताला है, मतलब जिनका घर पहले से बन गया है, उनको प्रधानमंत्री आवास योजना दिया जा रहा है। साथ ही जिनका गरीब तबके जो लोग हैं, जिनका फूस का घर है, उन्हें प्रधानमंत्री आवास नहीं दिया जाता है निवर्तमान जनप्रतिनिधि के द्वारा।
जी।
तो ये सब जानते हुए कि इनका घर पहले से है तो निवर्तमान प्रतिनिधि ऐसा क्यों करते हैं या जो भी जनप्रतिनिधि चुनाव जीतते हैं तो उन कैसा क्यों करते हैं, इस पर आपका क्या कहना है?
जी, बात दरअसल ये है कि ये जनप्रतिनिधि तो हैं ही नहीं हैं, जिनको हम लोग आप, हम और आप जनप्रतिनिधि समझ बैठे हैं। जनप्रतिनिधि होते तो ये ऐसा हरगिज़ नहीं करते। सरकारी फंडों का गलत उपयोग कभी नहीं करते, जनता के साथ कभी धोखा का काम नहीं करते, जनता को छलते नहीं और जनता को मूर्ख नहीं समझते, बल्कि ये जनता का सही सेवा करते कि जनता ही जनार्दन है, इस बात को समझ लिया जाए तो जनता तो हमेशा अपने लीडर को, अपने रहनुमा को, अपने प्रतिनिधि को सर पर रखती है और हमेशा स्वागत करती रहती है, इज्जत के निगाह से देखती है और हमेशा जनता के दिल में अपने जनप्रतिनिधि के प्रति बहुत उमंग, इज्जत और अरमान संजोए रहती है। लेकिन जनप्रतिनिधि ये अपने काम में, अपने वादे में सच्चा नहीं उतरते, बल्कि इनका ये बिजनेस व्यापार हो गया है कि चलो भाई गरीब फंड आ रहे हैं, उसमें डाल देंगे तो इनसे ये समझदार भी हैं और इनसे हमको मोटा पैसा मिल जाएगा। और गरीब आदमी इस चीज़ को खोज भी नहीं कर सकता है, कंप्लेन भी नहीं कर सकता है। और ये तो समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं, तो खोजेंगे और हम पर कंप्लेन भी करेंगे इधर उधर, मतलब कि हमको फंसाना चाहेंगे। तो इसलिए जनप्रतिनिधि इन लोगों से डरते रहते हैं और गरीब से नहीं डरते। जिनका हक है, जिनको देना चाहिए, वो हक नहीं देते हैं उनका, क्योंकि उनसे डर ही नहीं है, वो समझ समझदार नहीं है। और जो समझदार हैं, पैसे वाले हैं, पढ़े लिखे हैं, रसूख वाले हैं, उनका उनको फ़ायदा पहुंचाएंगे तो वो खुश रहेंगे अगर थोड़ा भी इधर उधर होगा तो वो क्या करेंगे कि हमारे अगले अफसरान को कंप्लेंट ठोकेंगे तो हमारी भाई गाड़ी फंस जाएगी। इसलिए ऐसा ही करते रहते हैं लोग।
सर आप तो खुद मुखिया के उम्मीदवार हैं। एक मुखिया का जो सैलरी होता है पच्चीस सौ रुपये ओनली होता है पर मंथ, यानी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ओनली। तो आखिर ये चुनाव के टाइम में तीस तीस लाख या पचास पचास लाख रुपया खर्च क्यों करना चाहते हैं? इसके पीछे रीज़न क्या है? जबकि उनकी सैलरी ओनली पच्चीस सौ रुपया है, अगर जोड़ा जाए तो लमसम डेढ़ पौने दो लाख रुपये पाँच साल में वे अर्निंग करते हैं एज अ सैलरी। लेकिन फिर भी मुखिया के चुनाव में वे लोग पचास पचास लाख रुपया खर्च करने के लिए तैयार हो जाते हैं। इसके पीछे रीज़न क्या हो सकता है?
बताया ना आपको कि ये लोग जनसेवा के लिए नहीं ना आए हैं, पब्लिक जनता की सेवा के लिए नहीं आए हैं, ये तो बिजनेस करने आए हैं कि भाई इस जो आदमी बिजनेस माइंडेड होता है, बिजनेस दिमाग वाला होता है, तो वो समझता है कि हम बिजनेस में जितना ज़्यादा पूंजी लगाएंगे उतना ही ज़्यादा हमको फ़ायदा होगा। इसलिए ये लोग इस काम को बिजनेस समझकर इसमें पूंजी लगाते हैं, यानी कि गरीबों को चकमा दे करके दो सौ, चार सौ, पाँच सौ, हज़ार रुपया दे करके उसको खरीद लेते हैं, उसमें पूंजी लगा देते हैं और मैं गरीबों का हक जो लाख करोड़ों में आ रहा है उसका फ़ायदा वो लोग ले रहे हैं कि लाख लगाने पर करोड़ आ जाए तो ऐसा काम कौन नहीं करेगा, इसलिए ये करते हैं, तो बिजनेस करने के लिए आए हैं। अब देखा न जाए कि इनका तरीका भी हर चुनाव भाई का पत्नी होता है, होती है, उसको क्या कहते हैं अपने भाषा में, देहाती के भाषा में भवे भवे, भौजाई, माँ, बहन, सारे लोगों को हथकंडा बनाकर घुमा करके औरतों को औरतों से छलवाते हैं और मर्दों को पैसे से छलते हैं।
भव्य।
क्योंकि भाई गरीब आदमी तो हमेशा मोहताज होता है, गरीब होता है, उसको तो दो रुपया दिखाई देता है और वो मतलब कि ऐसे उनको खरीद करके और अपना बिजनेस चलाते रहते हैं। लाखों लगाओ करोड़ों पाओ।
जी सर, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए धन्यवाद।
जी शुक्रिया, आपके चैनल से जुड़ने के लिए आपको सौ बार शुक्रिया। और आपके चैनल से जुड़कर मैं ये बात बताना चाहता हूँ जनता को कि गरीब जनता संभल जाए, नहीं तो इसी तरह मतलब कि ये बिजनेसमैन आते रहेंगे और बिजनेस करते रहेंगे। गरीब गरीब गरीबी रेखा से नीचे चला जाता रहेगा, गरीब और गरीब होता रहेगा और अमीर और अमीर होते रहेंगे। इसलिए साहब तमाम जनता से, पंचायत के हमारे खास करके गरीब जनता से मेरा अनुरोध है कि सोच समझकर वोट दें, धोखेबाजों से, बिजनेसमैनों से बच जाएं और अपना सच्चा जनप्रतिनिधि है उसको चुनें। रुपया पैसा को लालच में आकर के हज़ार, पाँच सौ, दो सौ, चार सौ में अपने मत को नहीं बेचें, बल्कि सच्चे अपने जनप्रतिनिधि को चुनें ताकि उनका कल्याण हो जाए। शुक्रिया।